नमस्कार खबर उत्राखंट देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ जियोती उत्राखंट में विधानसभा की दो सीटों पर हो रहे उक चुनाव को लेकर के इंडिया गठवंदन ने अपनी कफ तैयारिय तेज कर दी है मंगलोर और वद्रिनाथ दोनों सीटों से कॉंग्रेस के प्रत्याशी चुनावी मैदान में है और इंडिया गठवंदन के निताओं का कहना है कि जिस तरह से लोकसभा चुनाओं के दोरान पूरे देश में विपक्ष मजबूत हुआ है और विपक्ष के प्रती जरता का रूजान बड़ा है उसी तरह से इन दिनों जो है दोनों सीटों पर कॉंग्रेस प्रत्याश्यों की भारी बहुँ भारी बतों से जीत होगी आपको बता दे कि कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष करन माहरा की अध्यक्षता में कॉंग्रेस प्रदेश मुख्याले में इंडिया गठवंदन के नेताओं और सिविल सोसाइटी की विदान सभा उप्चुनाओं को लेकर के बैठक हुई है बैठक में कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी, CPI, CPM, राजजितिक दलो के अलावा जो है सिविल सोसाइटी से जुड़े कई लोग भी शामिल हुए कॉंग्रेस प्रदेश को इस लायक बनाया है कि विपक्स अपने पैरूपर खड़ा रहे है और मौदी मनमानी करने से बचे और मुझे लगता कि इन बाई एलेक्शन्स में भी दोनों चाहिवों मंगलावर के लेक्शन्स है फद्रेनाथ का हमारी इंडिया गड़ बंदन का के अच्छी साथ अच्छी पकड़ सथी के फॉल्वर्वर्स है नहीं देखिए लगातार जबसे हम लोग संयुक्त आंदोलन लगातार पिछले कई वर्षों से चला रहे हैं क्योंकि केवल नेताओं के बैटने से जमीनी एकता नहीं बनती है इसलिए ग्रासूप लेवल पर तमाम पार्टियां बाजपा विरोदी जो पार्टियां हैं उनको विकल्प अगर बनाना है तो उनको सहीं सांदोलों में मद्वीती से शिरकत करनी परेगी इस से परसपर कहड़ का विश्रास आपसी परसपर विश्रास बनता है इसके लिए अब लगातार प्रेयास कर रहे हैं देखे देश्ट ने इंडिया गजबन्दन को सुईकार किया है और सपसे बड़ी बात है लोगतंत्र में जब विपक्ष मजबूत होता है तो लोगतंत्र की रक्षा होती है और हम विपक्ष में हैं पूरी तरीके से सरकार को नकेल लगा लाचा रखेंगे और उत्त्राखंग में अभी जो दो उक्षिनाओं है आज हमारे इंडिया गर्दन की बैसक इसमें निर्ने लिया गया है कि हम सब मिलकर के जो हमारे दो बद्विनाथ और मंग्रोड जो कांग्रेस के लगा है खबर जनपद उधम सिंग नगर के खटीमा से है जहां खटीमा में मुख्य चौक के पास स्थित शहीद इसमारक स्थल पर नीट यूजी परिक्षा और नेट परिक्षा में अन्यमित ताओं और पेपर लेक को लेकर के केंद्र की बीजेबी सरकार के खिलाफ विधायक और उपनेता प्रतिपाक्ष भुवन चंद्र कापडी के नेतरतु में आक्रोशित कॉंग्रेसी कारेकरताओं ने जोड़दार धरना प्रदर्शन किया और भाजपा सरकार के खिलाफ जम करना रेवाजी भी की वहीं आपको बता दे कि उन्होंने बीजेबी सरकार के खिलाफ अपना गुस्ता जाहिर करते हुए मुख्य चौक पर केंद्र सरकार का पुत्ला भी धहन किया कि देखे नीट और रेट दोनों के पेपर लिए 24 लात चात्र जो दिन गात मैनत करता है एक आम परिवार का चात्रे गरीब परिवार का चात्रे जिसके माबाब जो है कि अपनी गाली कमाई का की सारी पूजी जो है उस बच्चे के पड़ाई लिखाई पर लगाते हैं और पेपर देखकर आता है उसे प्रचलता है कि पेपर का सौधा पहली से हो गया आपने देखा होगा कि एक ही कोचिंग सेंटर के बच्चों ने पूरे 100 प्रशेंट बाक्स लाए हैं 6-7 बच्चे और धांदली हुई है साब साब इस पर रहा है और इकरार नामा भी एक चात्र कर रही है और इस पेपर को निरस नहीं कर पा रही है और हल्दवानी में सेटी मजिस्ट्रेड एई एपी वाजपे ने बनभूलपुरा में अवैध तरीके से चल रहे मेडिकल स्टोर और क्लिनिकों पर शापे मारी करवाई है बनभूलपुरा शेत्र के कई जगों पर अव तो वहीं ताज चौराहे पर सिटी मजिस्ट्रेड ने पॉलिथीन का एक बड़ा जखीरा भी पकड़ा है बताते चले कि हल्दवानी के बनभूलपुरा में ड्रग इंस्पेक्टर और प्रशासन ने एक बड़ी कारवाई को अंजाम दिया जिसमें चार मेडिकल स्टोर को स सील किया गया है दरसल अवैद मेडिकल स्टोर पर चाप मेमारी की गई थी और एक्शन मोड में प्रशासन देख रहा था तीन क्लिनिक जिसके चलते सील कर दिये गए हैं और बताया जा रहा है कि बाकियों को भी सकते चितामनी दे दी गई है दरसल सिटी मजिस्ट्रेट का यह एक्शन देखने को मिला हलदवानी में और यहां पर अवैद मेडिकल स्टोरुक के खिलाफ चाप मेमारी चल रही थी और इस चाप मेमारी के अभियान में कई लोग जो है अवैद तरीके से क्लिनिक चलाते पाए गए जिसके चलते तीन क्लिनिक को यहां पर सील भी कर द दरसल बीदे कई दिनों से शिकायते मिल रही थी कि कई परकार के आनी में ताएं जो हैं दवाई वित्रन में की जा रही हैं क्लिनिकों में की जा रही हैं जिसके बाद से सेटी मजिस्ट्रेट ने आदेश दिया था और इसके खिलाफ एक सून्योजित ढंक से चाप मारी की चाप मारी में कई प्रकार के आनी में ताएं पाई गई और इसी के चलते जो है अवेज मेडिकल स्टोर पर चाप मारी करके तीन क्लिनिकों पर सीलिंग की कारवाई की गई मेडिकल स्टोर पर इसके अलावा मेडिकल स्टोर में भी दो मेडिकल स्टोर पर बिरूद और प्रदेश में मांसून की दस्तक के बाद से उत्राखन वनविभाग अब एलर्ट मूड पर आ गया है जिसे देखते वे वनविभाग वनागनी से प्रभावित वन शेत्रों में व्रक्षार ओपन करने की तैयारी में है इस बात को लेकर के वन विभाग के हौफ डॉक्टर धननजे मोहन ने कहा कि पूरे प्रदेश में बारिश होने की वज़े से अब वनागनी का एक भी मामरा देखने को नहीं मिल रहा है जिससे बहुत ज्यादा राहत मिली है और साथ ही उन्होंने कहा कि हम व्रक्षार ओपन के काम में स्थानी समुदायों को भी जोड रहे हैं और सोईल एंड मॉइस्चर कंजरवेशन के तहत हम छोटी जलधाराओं का ट्रीटमेंट कर रहे हैं ताकि सोईल इरोजन परकाव उपा सके तो मॉन्सून को लेकर के अब वन विभाग ऐलर्ट मोड़ पर है और क्योंकि मॉन्सून जैसे ही आएगा वैसे ही व्रक्षार ओपन की तयारी वन विभाग के द्वारा की जा रही है क्योंकि बीते दिनों वनागनी के चक्कर में काफी नुक्सान हुआ था जिसके चलते आप जो है रिक्षार ओपन के तयाली में वन विभाग जुट चुका है पूरे प्रदेश व्यापी बारिश हुई है जिससे बहुत ज्यादा रहात हुई है आज एक भी किसी तरह का कोई अलर्ट नीथा फायर का प्रासा जो अलर्ट आपे हैं तो फिलाल इसे समस्या पूरा कंट्रोल हो गया है और अभी यह मौनसून नहीं है प्री मौनसून ही है म लेकिन जो महाल बनावा है उससे लगता है कि अब आने वाले दिनों में नमी बरकरार रहेगी रशिकेश और आसपास के इलाके में प्रस्तावित कॉरिडोर निर्मान को लेकर के नगर निगम में बैठक हुई और इस बैठक में आपको बता दें कि कॉरिडोर निर्मान के लिए एक प्राइवेट कमपनी ने शहर के व्यापारियों से सुझाव लिये हैं और कमपनी का दावा है कि जो बहतर सुझाव व्यापारियों के ओर से मिले हैं उन पर गहनता से विचार किया जाएगा और साथ ही जो है जल्दी धार्मिक और समाजिक संगठनों के साथ भी बैठक में बैठक करके सुझाव लिये जाएंगे और साथ ही बैठक में व्यापारियों ने कॉरिडोर निर्मान को ले करके शहर में तोड़ फोर नहीं करने का सुझाव सब से पहले दिया दूसरे नंबर पर शहर में प्रात्मिक्ता के तोर पर पार्किंग की विवस्था की बात कही गई है और इतके अलावा जो है लक्षमन जूला, राम जूला और चार धाम जाने वाले यात्रेओं के लिए बाई पास का निर्मान करने और साथ ही शहर में फ्लाई ओवर बनाने का सुझाव भी दिया गया लगातार पढ़ रही गर्मी को देखते हुए शहर के आसपास के शेत्र में ग्रीन कॉरिडोर का निर्मान करने की बात भी एजनसी के सामने रखी गई है तो रुशिकेश में एक कॉरिडोर का निर्मान होना है और जिसको लेकर के प्रस्ताव पास पहले ही हो चुका है और आप क्योंकि जिस कंपनी को ये टेंडर दिया गया है उसकी तरफ से लगातार बैठके की जा रही है इस बार जो बैठक हुई वो कई मुद्दों को लेकर के व्यापारियों के साथ बैठक हुई जिसमें व्यापारी कई तरीके के सुझाव देते हुए नजर आए काठकोदाव इस्थित प्रजानमंत्री ग्रामिण सडक योजना के दफ्तर में भीमताल से आये ग्रामिणों ने अनिश्यत काली नहरताल शुरू कर दी है बेमताल विधानसबा में प्रजानमंत्री ग्रामिण सडक योजना के अंतरगत बन दही सडकों में भयंकर भ्रस्टचार का आरोप लगाते हुए जो है निर्मान कारियों को पुनह कराए जाने की मांग की गई है आपको बता दे कि इसके अलावा जो है सडक निर्मान में काम करने वाले स्थानी लोगों को भी कारिदाई सस्था ने एक साल से पैसा नहीं दिया है लहाँ से सभी मांगों को लेकर के पूर्व दर्जाराज्यमंत्री हरीश पनेरू के नेतरत में इस्थानी ग्रामिनों ने हर्ताल शुरू कर दी है सडकों की हालत सुधारनी और लगातार हो रही दुर्गटनाओं को रोकने के लिए सुरक्षित दिवार बनाने की मांग को लेकर के जो है लोगहरताल पर बैठे हैं तो वही अधिकारियों का मामले में कहना है कि शासन से सारा मामला शासन को भेज दिया गया है जैसे ही निर्मार की शुकृति आएगी तो काम शुरू कर दिया जाएगा तो अलदवानी से रोज की ये तस्वीरे हैं जहाँ पर PMGSY पर ग्रामिनों का बवाल देखने को मिला दरसल सड़क निर्मार को लेकर के अनिश्चित कालीन धरने पर जो है ग्रामिन बैठ गए है उनका कहना है कि सड़क निर्मार में कैतरक की अनिवित्ताइप आई जाती है प्रस्टचार इसमें चरम पर होता है इसलिए जो काम सही तरह किसे नहीं कराये गया है उसका पुना निर्मार जल से जल कराये जाए और इसी मांग को लेकर के ग्रामिन अनिश्चित कालीन हर्ताल पर बैठे हैं सड़क की आलत लगातार हम एक साल से इसकी मांग को उठा रहे हैं इस पर निमित्ता औरी नम्मर एक मांग यह है नम्मर दूसरी मांग जो हमारे अन्शूचित जाती के बाई हैं कि दिवाल का काम उस पर सुरू किया जाए और उनका जो पेमेंट बचा हुआ है वो दिया जाए अगर यह मांग पूरी नहीं होती हैं तो निश्चित रूप से हम करो या मरो के नारे के शात महीं आया हूँ इस लड़ाई को हम आरपार की लड़ेंगे क्योंकि मैं अधिकारियों को लगातार एक साल से सूसना दे रहा हूँ इसको सुने नहीं इसका मतलब सब रष्टाचार में लिपते हैं इसमें इनके कुछ मांगे हैं उनको हम अभी इसमें कुछ कलवर्ट डालने की मांगे हैं उसके लिए हम हुंपाइप कलवर्ट के प्रोविजन कर रहे हैं कुछ दिवारे हैं जिनके वेरियेशन अभी शाष्षन में प्रेशित के रहे हैं इसकी स्विक्रिती आने के पच्छाद वहां पे काम शुरू हो सकता है दिवारों का लगभग एक करोड का गुछ का गया है हमारा इस्टिमेट उसका इसके अलावा इनकी जो मांगे हैं वो प्रतिकर से संबंदित है और बंद पड़े घर में चोरी करने वाले चोर को रिशिकेश कोटवाली पुलिस ने मंसा देवी फाठक के पास से गिरफ्तार किया है चोरो द्वारा चोरी की गई जोलरी और नकदी पुलिस ने बरामत कर ली है वहीं चोरी में सिमाल एक स्कुटी को भी पुलिस ने अपने कब्जे में लिया है और आरोपी को पुलिस ने न्यायले में पेश किया साथी कोट के आदेश पर आरोपी को जील भीज दिया गया मामे की जानकारी जो है कोटवाल शंकर सिंग्रिस ने दी है तो रिश्के से ये खबर है जहाँ पर एक बंद पड़े घर में चोरों ने हाथ साफ किया है और फिलहाल पुलिस के संग्यान में जब इमामला आया तो पुलिस ने कारवाई करते वे चोर को भी गिरफ्तार किया वो चोरी में जो चोरी की गया थे जोयलरी और नकदी वो सभी भी चोर से बरामद कर लिया गया है बद्रिनाथ विदान सभा उप्चुनाओ को लेकर के सामान्य प्रेक्षक अनीता रामाचंदरन और व्याई प्रेक्षक मंदीपमार ने जो है आरो, ए आरो और नोडल अधिकारियों के साथ बैठक की है इस दरान उन्होंने उप्चुनाओ की तैयारियों को लेकर के व्रिस्तित्र जानकारी दी है उन्होंने कहा कि निर्वाचन प्रक्रिया को जो है शांति पूर्ण संपन कराना सब का दाइत्व होता है और साथ ही साथ उन्होंने आदर्श आचार सहीता की निगरानी सहीत चुनाओं में होने वाले सभी गतिवीद्यों पर जानकारी दी और बहतर समन्वे और समय बद्धता के साथ निर्वाचन कारियों को पूरा करने के निर्देश भी दिये कि हमारा फॉसले देश निर्वाचन बजिना धिधांसवा सीट का चल दाए तो उसी क्रब में क्यूंकि दस तारीक को हमारी भूटिंग जो सब्सक्राइब करा ना होता है तुसी अब में आज उने जो जिम्स हॉल है हमारा वालेज का वह प्रेसेशन कराए सब्सक्राइब करा इसके उपरा इव्याप निदिक राएंगे तो ट्रेनिंग एन अवेरनेस के मशीने प्रॉपर ली निदा ली तिक रहेंगे कैसे उनको उनको गुट कराना है कैसे उनको क प्रॉपर तुट्रूटी रही ती उसमें इशुना और अच्छे से हमारे जो कार्मी के वो ट्रेंड है तो ये आज मारत रहेंगे और आप खबर पितौरा गड़ से है जहां अगनिशमन एवं आपात सिवा केंदर से फायर स्टेशन को सिलेंडर फटने की सूचना प्राप्त हुई लेडिंग फायर मैन नरेंडर प्रसाद के साथ फायर टीम घटना सल को रवाना हुई वहाँ जाकर देखा तो गैस सिलेंडर के फटने से घर की दिवारे कॉलम बिम से हट गई थी और किचन में एक महिला बसंती देवी गंभी रूप से खायल हुई फायर टीम द्वारा महिला को 112 एंबुलेंस के माधियम से अस्पताल पहुँचाया गया तो पतरणगर की तस्वीरे हैं जहां पर एक महिला सिलेंडर फटने से गंभी रूप से खायल बताई जा रही है दरसल किचन में ब्लास्ट हुआ और गैस सिलेंडर के फटने के बाद से फायर ब्रिगेड की को सूचना दी गई जिसके बाद से मौके पर जो है प्रशासन के अधिकारी पहुँचे और देखा की महिला गंभी रूप से खायल हुई है और उसे ततकाल प्रभाव से अस्पताल में भरती कराने का काम किया गया साथ ही आग बजाने का काम भी किया गया दरसल किचन में सिलंडर ब्लास्ट हुआ था जिसके बाद से ये नुकसान हुआ है और घर को भी काफी शती पहुँची लेकिन गंभीर रूप से महिला गायल बताईगी जिसको आप देख सकते हैं कि जो जवान है वो अस्पताल में भरती कराते हुए भी नज़र आ रहे है पितोड़ा कड़का ये मामला आपको बता रहे हैं और तस्पीरे भी लगाता दिखा रहे हैं कि तरीके से गंभीर रूप से घायल महिला को अस्पताल में भरती कराने का काम किया जा रहा है ये जवान है और ये महिला को जो है अस्पताल लेकर के जा रहे है दरसल बताया ज कराई कि घर में घर के ही किचन में ब्लस्ट हुआ और सिलंडर फटने से यह अधसा हुआ इसमें एक महिला गंभी रूप से घायल हुई और साथी बताया जा रहा है कि घर की दिवारों को भी काफी नुकसान इससे पहुचा है लेकिन जो महिला घर में उस समय उपस्तित थी उ पुलिया को लेकर के ग्रामिन आकरोशित है इस पुलिया के निर्मार को लेकर के कई सालों से ग्रामिन प्रदर्शन कर रहे हैं अब पुल निर्मार के लिए 16 लाग के स्विक्री देदी देदी गई है लेकिन ग्रामिनों का आरोप है कि पुल निर्मार में केवल खाना पू पूरा है और कुछ कॉंग्रेस के लोगों के इशारे पर लोग पूल निर्माण कारे पर विरोध जता रहे हैं तो दिनेश्पूर की यह तस्वीरे हैं जा तेखे यह करीब 16 लाग की लागत से रख्टापूल मंजूर है और जहां तक आरोपरत्यरों का मामला है कुछ कॉंग्रेसी हैं को किस्याने बिली खंबा नोचे सरकार है नहीं उनकी आरोप परत्यरों लगाना उनका अरोप लगाना ऐसा है काम करें उनका इसमेय काम है विपक्ष का काम ही लिए और विपक्ष ने आज तक कभी निकास की सोच नहीं सोची यह जब से देश आजाद हुआ है यहां पर गाओं बसे हैं तब से लेकर एक समस्या यहां पर थी कि यहां पर एक फुल बना चाहिए देखिए यह जो पुल अभी कुछ दिन पहले जब इस पुल का उध्धण हुआ था तो पूरे गाओ वाले सब खुश थे बहुत हर्शुल्लास के साथ हम आये यहां पर पूरे गाओ वाले ही आये यहां पर देखने फुल का उध्धण और गाओ लोगों ने अपने खुशी स अपने पैसे से मिठाए भी बाठी लोग इसने खुश थे क्यूंकि यह जो पूल है इस पूल के लिए बहुत पहले से संगस्ट चल रहा है तो जब से समझ अमजदार हुआ हूँ तब से ही देख रहा हूं किसके संगस्ट चल रहा है पैसे पूलिया हमें कोई काम में नहीं हमारे विशबास जो हमारे बीस में यह के पूल का निर्मान हुआता हुआ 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 है और विदायाख चीव अरवराजी मानिए इदर हमारे जो भाई अमित नारंग इन्होंने बहुत जोर के सोर से हम लोग पोशिश के वावजवद भी हैं मनला बहुत दिन बाद है फूल का बजट जो पास हुआ इसमें जो सुनने को आया जा 16 लाग का बजट इसमें पास हुआ है तो इसमें मे जो रेता बज़री इसमें काम चला लाट कर दिया रिशकेश पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस ने 24 घंटों के अंदर चोर को गरफतार कर लिया आपको बता दे कि रोड़ वेज बस उस्टेंड परिसर में स्कूटी चोरी हो गई थी जिसके बाद से पुलिस को शिकायद दी गई कि पुलिस ने वामरा संग्यान में लिया और कारवाई शुरू की पुलिस ने आरोपी को जेल भी फिलाल भेज दिया है महमहीम राज्यपाल रिटायर लेफ्नेंट जिनरल गूरमेज सिंग अपने दो दिवसी जनपत ध्रमन के दौरान गुरुद्वारा श्री नानक मत्था शाहित पोहँचने पर महमहीम राज्यपाल को गार्ड अउनर दिया गया इसे के साथ ही गुरुद्वारा कमेटी ने राज़पाल गुर्मेज सिंग को स्मृति चिन और शरोपा भेट किया वही राज़पाल गुर्मेट सेंग ने गुरुद्वारा श्री नानक पत्ता साहिब में मत्था टेका और प्रदेश की सुख सम्रिधी की खुशाले की काम ना की और राश्क समाज और चानहित विच पूरा काम करना चाहिता है गया मिनुते सब्तो वड़ा संदेश यही है कि सेक तरम पीरी और मी जोना दा संदेश है कि इनना वड़ा स्पेक्टरम है एक साइड वेज डिविनिटी, स्पिरिचुलिटी और दुद्धी साइड वेज प्रेवरी करे और जड़ा गुरु गोबिज सिंग्देद अंसानों सिखाया है निश्चे कर अपनी जीट करो और दुजी तरफ दुरुनानक देव जी ने क्या है सच खंड वसे इनने रहा उखाया है यह जड़ा प्रेव है गया है यह जड़ा एक स्था है किया है यह सब्सक्तों बटा उप्चुनाओं को लेकर के सियासी पारा चड़ने लगा है अल्मोडा पहुंचे बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता सुरेश जोशी ने पत्रकारवारता में कहा कि बदरिनाथ और मंगलोर उप्चुनाओं में बीजेपी के स्थितिक काफी मजबूत है जिस सरह लोगसबा चुनाओं में प्रदेश की पाँचों सीटों पर बीजेपी का प्रदर्शन रहा है उससे साफ हो गया है कि दोनों सीटों पर बीजेपी की जीत तय है उन्होंने आगे कहा कि धामी सरकार जो है वो लगातार जनिता के हित में काम कर रही है 2022 में पार्टी ने जो भी संकल्फ लिये थे उन पर काम किया जा रहा है देखे उपचुनाओं में भारती जनिता पार्टी किस्ती दी बहुत मजबूत है इस समय जो है कि हमारा जो फोकस है बदिलनाजी की सीट जो है हम कई बार पहले भी जीते हुए है इस बार हम एक बड़े बहुमत से मजबूत जी की सीट को जीतना चाते है और जहां तक मैंगलोर सीट है मैंगलोर सीट भारती जनिता पार्टी इस बार अपने कार्यकरताओं के और वहां की जनिता के आधार पर एक अच्छे बाहुमत से मेंगलोर सीट जीतेगी और हम लोग एक रिकॉर्ड बनाएंगी और कॉंग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता शिश्वाल सिंग बेस्ट ने आरोप लगाया कि पुश्कर सिंग धामी सरकार का टाटा सबुहों के ओर से इलेक्ट्रोनिक सिटी बनाने का दावा हवा हवाई है साल 2018 और 2023 में निवेशक समेलनों में प्रदेश का कीमती पैसा अंधाधून खर्च करने के बाद से प्रदेश के युवाओं के हाथ खाली है और शिश्वाल सिंग बिस्ट ने कहा कि उत्राखंड राज्य आज देश के उन्चुनिंदा राज्यों में शामिल हो चुका है जिन में सरवाधिक बेरोजगारी है ना सरकारी नोकरी ना ही सोरजगार के कोई भी रास से प्रदेश सरकार ने साथ सालों में राज्य के बेरोजगारों को जनता को बहुत बड़े-बड़े सब ने दिखाए और 2018 में भी इन्वेस्टर मीर्ट इस राजे में हुआ तब डेट लाग क्रों रुपे के हमोई हो होने का दावा सरकार ने किया था और उस इन्वेस्टर मीर्ट का उ दावा किया और इन्वेस्टर मीर्ट के उठाटन में ही दावा किया कि 40,000 क्रों रुपे की ग्राउंडिंग नजर में आ रही है केवल जो है दावे हो रहे हैं जुम्लेबाजी हो रही है लेकिन धरातल पर जो है सरकार के दावे नहीं उतर रहे हैं तो उत्राखंट की खबरे देख रहे थे आप बुलेटन में फिल हाल इतना ही नमस्कार